आप देख रहे हैं हमारे देश की समस्या न्यूज़ चैनल। आप देख रहे हैं हमारे देश की समस्या न्यूज़ चैनल अब्दुल हफीज़ अंसारी के साथ। अभी हमारे चैनल पर आए हुए हैं धुलिया शहर के राष्ट्रवादी के जिला अध्यक्ष रंजीत राजे भोसले साहब। तो सबसे पहले हम इनका तारुफ कराते हैं रंजीत राजे भोसले साहब।
मैं रंजित राजे भोसले, जिला अध्यक्ष, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, धुले शहर।
अभी हम लोग इनसे मुलाकात करने इसलिए आए हैं कि आज जो है आ जो आगे आ रहा है ब, अपने बकरीद का एक सन आ रहा है उसके आगे पोला उसके आगे गणपति। तो जैसे कि रंजीत राजा भोसले साहब ने शहर की एकता के लिए बहुत से पहले भी काम किए और आगे क्या आज़म कर रखते हैं ये और अपने जो लोग हैं जो हमारे शहर की जनता है तो उनको क्या मैसेज देना चाहते हैं आओ मिलते हैं हम रंजीत राजा भोसले साहब से।
आने वाले दिनों में धुलिया शहर में अलग अलग जाति धर्मों के त्यौहार और सन आने वाले हैं। आने वाले दिनों में बकरीद है, मुहर्रम है, पारसी नववर्ष है, पतेती है, आषाढ़ी एकादशी है, पोला है और नारळी पूर्णिमा है। बहुत सारे सन अलग अलग धर्मियों के आने वाले हैं। हमारे आप सब धर्मियों से, हमारे सिटी के सब नागरिकों से एक विनती है कि वो सब धर्म के प्रोग्राम, सन, उत्सव एक दूसरे से साझा करे, हर सन और उत्सव में शामिल हो, एक दूसरे की खुशी बांटे और जो हमारे शहर अब तक जाना जाता था अमन और शांति के लिए, वो बरकरार रखे। यही शुभकामनाएं हम सब धर्मीय लोगों को देना चाहते हैं।
जैसे कि धुलिया शहर में जो सभी समाज है तो एक दूसरे से कहीं ना कहीं उनका रिलेशन है कहीं ना कहीं उनका ताल्लुक़ है और हमारे जो शहर की खूबसूरती है तो एक दूसरे के साथ रहने में ही है। तो अभी देश की जो एकता है उसके लिए क्या करना चाहिए या आप क्या करना चाहते हैं ये सवाल आपसे पूछते हैं।
वैसे देखा जाए तो हमारा शहर, हमारा जिला एक किसी जात धर्म से बना नहीं है। यहाँ पे हर जाति के लोग, हर धर्म के लोग यहाँ पे। अगर हमको अमन और शांति चाहिए तो हम सबसे अपील करना चाहते हैं, सब मिलके सबके अपने अपने त्यौहार एक दूसरे के त्यौहार में जाके वो साझा करे और साझी भी करे। हमें यही कहना है कि अगर हम अलग अलग जाति धर्म के लोग एक सिटी में बसे हुए हैं, हमारा ध्येय है हम जीना भी यहाँ है और मरना भी यहाँ है, इसलिए हमारी कोशिश रहनी चाहिए कि हम अच्छा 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 काम करें, सबको मिलके चले। हमारी कोशिश रही है कि हिंदू मुस्लिम समाज में एकता बनी रहे, इसलिए हमने अमन और एकता सम्मेलन का आयोजन किया। आगे भी हम वैसा आयोजन करने वाले हैं। हमने देखा कि हमारे दोस्त जो है उनसे मिलके हमने मस्जिद दर्शन का प्रोग्राम रखा, बहुत बार हमने हमारे दोस्तों के साथ ईद मिलन का प्रोग्राम रखा। अलग अलग त्यौहार जो है दोनों समाज में अच्छा खासा रिश्ता बनाने के लिए हम कोशिश करें। अगर यही कोशिश हमेशा चलती रही तो मुझे गारंटी और विश्वास है कि जल्दी हमारा शहर या अमन और शांति के लिए पूरे देश में पहचाना जाएगा।
ये आपने हिंदू मुस्लिम प्रोग्राम जो लिए हैं तो अभी जैसे हमको मालूम पड़ा है धुलिया शहर के अंदर आपने मस्जिद दर्शन का एक प्रोग्राम लिया था तो उस मस्जिद दर्शन में आपने प्रोग्राम में क्या क्या विषय लिया था आप बता सकते हैं?
हाँ। हमारी कोशिश रहती कि ये जो शहर है, ये जो है सब जाति धर्म से बना हुआ है, ये किसी जाति का एक नहीं, किसी धर्म का एक नहीं, या सब लोग अच्छे तरह से रहते हैं। इसलिए हमारी कोशिश होनी चाहिए एक दूसरे की परंपरा है, संस्कृति है, वो एक दूसरे की साझा करे, पहचान बने, त्यौहार में शरीक हो। हमारी कोशिश रहती कि जैसे हमने जमीयत उलेमा हिंद के साथ यहाँ पे एक बहुत अच्छा प्रोग्राम अमन और शांति सम्मेलन का किया था, वैसे ही हमारे यहाँ लोक सेवा ग्रुप की तरफ से उनकी मदद से मस्जिद दर्शन के लिए हमने बहुत एक प्रोग्राम का आयोजन किया कि मस्जिद दर्शन होना चाहिए कि मस्जिद में कैसी पाक जगह है जहाँ पे भगवान के लिए, अल्लाह के लिए कैसे दुआ मांगी जाती है और कैसा काम यहाँ पे होता है, ये हिंदू लोगों को समझ में आए, उनको पता चले। वैसे हम उर्दू भाषिक होंगे या मराठी भाषिक जो बच्चे उनको किताबें देने की कोशिश की है। हमने ये चार पाँच सालों से कोशिश की है कि ईद मिलन का प्रोग्राम हो। ईद मिलन के प्रोग्राम में हिंदू और मुस्लिम समाज दोनों बराबर में शरीक होते हैं। इससे एक अच्छा मैसेज और संदेश लोगों में जाता है कि एक त्यौहार किसी एक धर्म का नहीं, वो सब धर्मों का है, सबको मिलके यहाँ पे उसको साझा करना है, खुशी बांटना है। हमारी कोशिश है कि हिंदू मुस्लिम समाज में अलग अलग त्यौहार काम करके हमें अच्छा संदेश दे और आगे वाले दिनों में, आने वाले दिनों में हम यही कोशिश जारी रखेंगे कि अच्छे से अच्छे प्रोग्राम लिए जाए।
सर जी, मस्जिद में जो आपने प्रोग्राम लिया था मस्जिद दर्शन का, तो उसमें तकरीबन कितने समाज के लोग और कितने लोग आए होंगे?
जहाँ पे जब हम लोक सेवा ग्रुप के तरफ से उनके साझा से ये प्रोग्राम लिया गया, उस दिन हमने देखा कि हिंदू समाज के बहुत सारे लोगों को लाया गया। ज्येष्ठ नागरिक नागरिक होंगे, डॉक्टर हो गए, अलग अलग पक्ष और अलग अलग संगठन के अध्यक्ष वहाँ पे थे। तब उनको बताया गया कि मस्जिद में कैसा काम होता है, कैसे इबादत होती है, कैसा प्रार्थना की जाती है। जब वो अजान होती है, अजान में मराठी का मतलब बताएगी कि अजान क्या है, अजान का मतलब क्या होता है। जब वो नमाज पढ़ी जाती है, नमाज का मराठी में अर्थ क्या होता है, उसका मतलब मराठी में क्या होता है और कितने बार की जाती है, उसको क्या कहा जाता है, दुआ में क्या मांगा जाता है, ये सब कुछ बातें मराठी में बताने से, हिंदू धर्मी लोगों से, जैन धर्मी लोगों से बताने से एक अच्छा मैसेज अलग धर्म में गया कि मस्जिद में जो होता है बहुत पाक और नेकी का काम होता है, ये पाक जगह है। और ऐसे बात अगर लोगों को बताई गई, दिखाई गई तो उसका अच्छा मैसेज अलग धर्मी लोगों में जाता है।
जैसे आपने बताया जमीयत उलमा हिंद के साथ में आपने काम किया और अभी तकरीबन दो साल हो रहे होंगे आपने एक जमीयत उलमा हिंद की तरफ से और आपके जो संगठना है तो उसकी तरफ से आपने धुलिया शहर के अंदर के धुलिया ज़िले के अंदर एक ऐसा इतना अच्छा प्रोग्राम लिया। मौलाना महमूद मदनी दिल्ली से आए हुए थे और मथुरा से एक महाराज जी आए थे, तो वो प्रोग्राम कैसे हुआ था और आपने किस ढंग से उसको अंजाम दिया था?
ये एक बहुत अच्छा प्रोग्राम जो एक मिसाल बनी हुई कि जमीयत उलेमा हिंद, मैं फ़ख्र खुद को कोशिश मानता हूँ और खुशी मानता हूँ कि मैं खुद को जमीयत उलेमा हिंद का भी सभासद मानता हूँ। ये एक बहुत अच्छी संगठन काम करते हैं लोगों में, देश में एक शांति लाने के लिए, अमन लाने के लिए। जमीयत उलेमा के साथ जो इंडियन चैरिटेबल ट्रस्ट ने ये काम किया था तो जो अपने मदनी साहब आए, उनसे एक अच्छा मैसेज सिटी और ज़िले में गया कि हम सब हिंदू मुस्लिम हैं, यहाँ पे अमन के साथ रहे, ये हमारा शहर है, ये हमारा गांव है, ये हमारा देश है। जब हम मिल के रहेंगे तो एक अच्छा संदेश और बाहर के लोगों को भी जाने वाला है। जब हम प्रोग्राम किया तो बहुत सारा अच्छा रिस्पांस मिला। मुझे मालूम है सात आठ हज़ार के ऊपर मुस्लिम समाज के लोग यहाँ पे आए और तीन चार हज़ार के यहाँ गैर मुस्लिम हिंदू लोग यहाँ पे शरीक हुए और एक अच्छा प्रोग्राम यहाँ पे हुआ। यहाँ पे बौद्ध धर्मीय गुरु थे, हिंदू धर्मीय गुरु थे, क्रिश्चियन फादर थे और बाबा धीरज सिंह जो सिख धर्म गुरु है वो भी यहाँ पे आए और एक अच्छा प्रोग्राम ज़िले में उस दिन हुआ था।
भोसले साहब, हमको ये भी पता चला है कि आप बहुत अच्छे कवि हैं, आपने बहुत सारी किताबें लिखी है, तो उसके बारे में आपका क्या ख्याल है, आप क्या मैसेज देना चाहते हैं इस समाज को?
देखो, एक मैं राजनीति जैसे करता हूँ वैसे मैं किताबें का शौकीन हूँ, पढ़ना भी बहुत पसंद है और लिखना भी बहुत पसंद है। अभी तक मेरे पांच किताबें लिखी चुकी है और वो लिख के मैंने मार्केट में भी लाई है। अभी छठी नई किताब मैंने लिखी है, लेकिन उसका छपाई और प्रिंटिंग बाकी है। ये बहुत अलग बात है कि जो मैं हर रोज़ काम करता हूँ, ये देश देखता हूँ, गांव देखता हूँ, ये शहर देखता हूँ, लोगों की रहन सहन देखता हूँ, उनका कल्चर देखता हूँ, तब उसी में से मुझे कुछ तो सूझता है और ऐसा लगता है कि ये किताब के रूप में आना चाहिए। इसलिए मैं मेरे ज़िंदगी के जितने अनुभव है, जो कुछ है मैंने किताबों में लिखे है और कविता भी अच्छी लिखी है और उसमें आ, हमारे जो कुछ अच्छे इस देश में जो कुछ अच्छे उदाहरण है हिंदू मुस्लिम समाज के, उसके बारे में भी बहुत अच्छा किताब हमने लिखा है। जल्दी वो भी मार्केट में आने वाला है।
हमने सुना है धुलिया शहर की जनता से कि आप जिस गांव में रहते थे, आपके पड़ोस में एक मुस्लिम समुदाय के कुछ लोग रहते थे, उसमें से आप आपका कोई एक मुस्लिम दोस्त था, तो उसके बारे में आपने आपकी किताब में उल्लेख किया है, तो थोड़ा सा दर्शकों को बताना चाहेंगे क्या आपने लिखा उसके बारे में?
मैं जब गांव में पढ़ता था, मामा के गांव में, तब मेरा बहुत करीब दोस्त था जो मेरे नज़दीकी रहता था, सिकंदर। वो सिकंदर मेरी बहुत जमती थी। जब हम मैं मेरे रिश्तेदारों, मेरे समाज, सब लोग कभी कभी एक पॉलिटिक्स के वजह से हम थोड़े दूर होते थे, लेकिन मेरे सुख दुख में जिसने ज़्यादा मुझे मदद की, जो मेरे साथ पढ़ाई करता था, मेरे घर में पढ़ाई करता था, एक थाली में हम खाते थे, वो मेरा दोस्त सिकंदर था। उसका भी, उसकी माता का और मौसी का हमने यहाँ पे किताब में एक चैप्टर लिखा है कि उसके जो माँ है वो विधवा माँ थी और उसने बहुत कम पैसे में, मतलब तीन रुपये रोज़ाना वो कमाती थी और उसमें अपने बेटी का बेटी का, बेटा का पढ़ाई किया, उसका पालन पोषण किया और फिर वो आज एक छोटे दस बाय दस के रूम में रहती थी। लेकिन आज कुछ दिनों में अपने कष्ट और मेहनत से उन्होंने आज बहुत बड़ा मकान हासिल किया। आज तीन मंजिली इमारत में, बिल्डिंग में वो रहती है, बहुत खुशी है, फोर व्हीलर गाड़ी उनके पास है। इनका जो बारे में है कि जो कष्ट और मेहनत से आदमी बड़ा बनता है, ये जो उसका उदाहरण है। एक अल्पसंख्यक समाज, मुस्लिम समाज से आते हुए और हिंदू बहुत बड़ा समाज के गांव में वो रहते थे, लेकिन उनका वहाँ पे जो रवैया था, हंसी खुशी था, हर समाज में रहना था, हर गांव में वो किसी की मौसी थी, काकी थी, मामी थी, बाबा ये थी, तो ये रिलेशन उन्होंने बनाया था। उसके बारे में पूरा मैंने मेरे किताब में लिखा है, जल्दी वो आपके सामने मैं पेश करूँगा।
आपकी उस किताब का क्या नाम है, आप ज़रा दर्शकों को बता सकते हैं?
वो जो किताब का नाम है, मैंने खानदेशी माणसं ऐसे मराठी में दिया है कि हमारे खानदेश के माणसं जो है ते आदमी है जो कैसे है, अलग अलग जाति के, धर्म के, लेकिन खुशी से हम कैसे एक साथ रहते, इसके बारे में हमने उन, उस, उस किताब में पूरी जानकारी दी है।
शुक्रिया भोसले साहब। भोसले साहब का बहुत सारा समाज में एकता अखंडता के लिए काम किया। अभी जैसे उन्होंने बताया किताब में, एक हिंदू धर्म से ताल्लुक़ रखने वाले मुस्लिम धर्म के बारे में लिखना, ये बहुत आज देश के लिए, हमारे देश के लिए गर्व की बात।
हमारे चैनल पे आए रंजीत राजे भोसले साहब का हमारे चैनल की तरफ से हम शुक्रिया अदा करते हैं।